सब्सक्राइब कीजिए बीयर क्राफ्टिंग चैनल को बेल आइकन को क्लिक करें और देखें फैशन एन होम मिकिंग वीडियो सबसे पहले हाई फ्रेंड्स बीयर क्राफ्टिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी भी ब्लाउज या फिर सूटकी से लाई करते हैं और हमें मैचिंग कलर की पाइपिंग नहीं मिलती घर पे तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्फ करते हुए आज का वीडियो हम लेकर आए हैं और हम इस पर दिखाएंगे कि अगर आपके पास मैचिंग कलर की पाइपिंग ना हो घर पे तो आपकी इस तरीके से कपड़े की पाइपिंग लगा है तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो तो देखिए यहां पर हमने एक ब्लाउज लिया हुआ है ब्लाउज की फिनिशिंग हो चुकी है चारो तरब से जैसा कि आप देखी सकते हैं अब इसके गले पर पाइपिंग लगा के इसको फिनिश करना है यहां गले की इसलाई हमने नहीं लगाई है छोड रखिए तो यहां पर चलिए हम सीखेंगे किया कपड़े से कीस तरीके से पाइपिंग लगा के ब्लाउज को कम्प्लीट करें देखिए ब्लाउज ब्लू कलर की है और यह सिल्क फैब्रिक है और इसका ब्लैक कलर का है तो इसको ऐसे लगाना है स्टाट करेंगे तो चलिए मशीन पर मावा इसे करके लिखाती इस किनारय पर देखें बिलकुल पहल्त करेंगे प्ट्ट को भीषज्टेर साइ toi ध्यान रखिया अब सिलाई लाके इन दोनों को एक साथ अर्टैच करते जाएंगे आप चाहे तो पहले इसे पीन अप कर ले ताकि सिलाई लगाने में आसानी हो पूरी राउंड में हमने ब्लैक उरे पट्टी लगा ली है अब गले पे हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे कर्स लगाने के बाद यह जो ब्लैक वाली पट्टी है उसको हम उल्टे साइट से पलट लेंगे इस तरीके से और फिर अपनी सिलाई लगा लेंगे अब सीधे की तरफ देख सकते एक पतलसा पाइपिंग बन जाएगा देखिए सीधे साइट की तरफ से हम सिलाई लगाएंगे कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए और यह जो हमारा पाइपिंग वाला हिस्सा है और यह कपड़े वाला उसके बीचों भी सिलाई लगाएंगे बिलकुल हमने ब्लाउस के चारो तरफ पाइपिंग अटेच कर लिया है और ब्लाउस को कम्प्लीट कर लिया है आपने इस वीडियो में देखा कि कीस तरीके से हमने कपड़े का पाइपिंग यूज़ किया और अपने ब्लाउस के गले को बनाया नेक्स टाइम से आभी इसी ट्रिक से अपने ब्लाउस की गले के फिनिशिंग करें ओपे वीडियो आपको अच्छी लगी होगी लाइक शेर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले थैंक्स पूर वोचिंग